जय जिनेन्द्र सर, पुनः अभिनंदन है आपका कार्यक्रम में सर।
जय जिनेन्द्र।
सर बहुत सारे प्रश्न आते हैं, बहुत सारे क्वेरीज आती हैं, आ, कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो हमने प्रोग्राम में ले लिए होते हैं बट स्टिल आते हैं, लेकिन आप उनका मान रख के उनके आंसर भी करते हैं। शायद यही रीज़न है कि आज लोग आपसे इतने प्रभावित हो गए हैं, आपको इतना मानने लग गए हैं कि उन्होंने अपने घर का नक्शा भी आप तक शेयर कर दिया है। तो इस बार हमने सोचा है कि अपने एपिसोड में कुछ एक हम नक्शे को भी दर्शाएंगे ताकि हमारे जो बाकी व्यूअर्स हैं वो भी समझ सके कि कैसे कैसे घर में कौन सी चीज़ कहाँ रह-, रखनी चाहिए, कैसे होना चाहिए और कौन सी डायरेक्शन अगर गलत है तो आपको उसका दुष्परिणाम भुगतना भी पड़ सकता है। तो सबसे पहले मैं जो एक व्यूअर आए हैं, अ, व्यूअर हैं, उनका जो मैप भेजा है उन्होंने, मैं, अ, आपसे शेयर करवाना चाहूँगी और आपसे जानना चाहूँगी। ये पूछना चाहते हैं कि इनके घर का ये नक्शा है बट कई लोग अपने डिफरेंट ओपिनियंस देते हैं, तो ये आपके माध्यम से जानना चाहते हैं कि क्या इस नक्शे के हिसाब से कौन सी घर की इनकी डायरेक्शन गलत है जिसका, आ, आने वाले टाइम में इनको दोष की वजह से दुष्परिणाम भुगतना पड़ सकता
प्रिय दर्शकों, ये जो आप मैप देख रहे हैं इसमें गूगल लोकेशन जो दी गई उसमें north 10 degree tilted towards east है। अब मैं इस मैप में जोनिंग करता हूं, यानी कि जितनी भी दिशाएं, विदिशाएं, उपविदिशाएं, पद सारे डालता हूं उस डिग्री के हिसाब से। मैंने ये डाल लिए। अब मैं सबसे पहले ध्यान आकर्षित करूंगा मुख्य प्रवेश द्वार, वहीं से प्रवेश करती है सारी ऊर्जाएं जो घर के प्रत्येक व्यक्ति के ऊपर पूरा असर डालती है, मन के ऊपर और तन के ऊपर। तब हम इसमें देख रहे हैं कि पूरी तरह से साउथ ईस्ट से मैं मुख्य प्रवेश द्वार है, यानी कि ये स्पष्ट इंडिकेट कर रहा है कि यहां पर निवास करने वाले लोगों का हेल्थ अच्छा नहीं रहता होगा, चाहे वो मेल हो या फीमेल। फीमेल का सबसे ज्यादा खराब रहता होगा। अब दूसरी बात मैं देखता हूं यहां पर नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में बनी हुई डब्ल्यूसी, देखिए ये जो नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट यानी हेल्थ का जोन, पुनः ये संकेत दे रहा है कि यहां पर अन्य सदस्य भी बीमार रहते होंगे। अब पुनः मैं देखता हूं कि दूसरी डब्ल्यूसी वेस्ट में बनाई गई है। वेस्ट यानी कि आपके लिए जब कोई भी व्यापार कर रहे होंगे तो उस व्यापार में एक समय के बाद सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही होगी और वह व्यापार ठप हो जाता होगा या उसमें आप मोटा नुकसान उठा पा रहे होंगे, क्योंकि वह प्रॉफिट का है, लाभ का है। हमारे पूर्वजों ने या विश्वकर्मा प्रकाश में स्पष्ट उल्लेखित किया है कि धन को रखने का स्थान, लेकिन जहां धन पर मल आ जाता है वहां पर राहु का वास हो जाता है, वहां पर निश्चित रूप से आपका धन भी मल का रूप धारण कर लेता है। इसलिए यहां पर कदापि यह भी बिल्कुल अनुचित है। अब मैं दूसरा देखते हैं कि यहां पर ईस्ट साउथ ईस्ट में रसोई यानी कि चूल्हा रखा हुआ है, ये भी बहुत बढ़िया नहीं है। ठीक है, काम चल जाता होगा, लेकिन आपके लिए कोई ना कोई तकलीफ पैदा कर दे रहा होगा। इसको चूल्हे को उठा करके साउथ ईस्ट की तरफ लाएंगे तभी उचित होगा। अब लेकिन हम एक और देखते हैं कि यहाँ पर दूसरा जो दिक्कत आ रही है कि नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में लिविंग रूम आ रहा है, ईस्ट में बालकनी बनी हुई है, ये भी बढ़िया है। साउथ वेस्ट में बेडरूम मालिक का है, बहुत बढ़िया है, और वेस्ट में बच उनके बेटे का है, वह भी ठीक आ रहा है। बाकी चीज़ें सही है, लेकिन मेन डोर खराब है। और ये दोनों डब्ल्यूसी जो बनी हुई है, यानी वेस्ट में बनी हुई डब्ल्यूसी वो भी बहुत खराब हो रही है। दूसरा नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में बनी हुई डब्ल्यूसी वह आपकी हेल्थ को, वेल्थ को और क्लेश भी पैदा करवाता है शनि। तो इसमें शनि पुत्र और सूर्य, यहां पर पिता पुत्र की उतना सामंजस्य भी नहीं बन पा रहा होगा। इसलिए बेहतर ये होगा कि आप इस स्थान का त्याग कर दें अथवा आप इसमें रेमेडीज करें, उपचार करें। जैसे कि बेस्ट में जो डब्ल्यूसी का सबसे पहले उपचार करें, उसके पूर्व उपचार करें मुख्य प्रवेश द्वार। मेन डोर जो है वह आपका साउथ ईस्ट में, मेन साउथ ईस्ट में आ रहा है। साउथ ईस्ट आपके घर में क्लेश पैदा कराता है, फीमेल को भी प्रॉब्लम करवाता है और कोई ना कोई घटना, एक्सीडेंटल प्रॉब्लम भी क्रिएट करवा देता है। तो आप इसमें डोर पावर कर दें, इसके नीचे क्रिस्टलाइज क्वार्ट्ज डालें और उसमें कॉपर की स्टेप या कॉपर के छोटे-छोटे पिरामिड डाल दें, गोमती चक्र पीली सफेद सरसों डाल करके और डोर पावर यानी कि दहलीज की स्थापना कर दें, तो वह स्थान आपके लिए ठंडा शीतल हो जाएगा, उससे आने वाली एनर्जी भी पॉजिटिव आएगी। दूसरा उपचार दोनों प्रकार की डब्ल्यूसी है, इसमें मस्को वाइट स्ट्रिप मेथड को फॉलो करते हुए इसमें स्ट्रिप को इंस्टॉल कर लें।
अब हम चलते हैं कि इसमें जो एक और बहुत बड़ा दोष आ रहा है नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट यानी उत्तरी ईशान में डब्ल्यूसी, इसका भी आप निवारण अवश्य करें। उसके पहले आपके लिए हेल्थ की उम्मीद ना रखें कि आपका स्वास्थ्य ठीक हो पाएगा। अब मैं इसी नक्शे को डाउजिंग करके देखता हूं। मैं विजुलाइज कर रहा हूं कि सपोज जिस व्यक्ति का आपने सबकॉन्शियस माइंड में मैसेज दे करके कि इस पर डाउजिंग भी की जा सकती है, डाउजिंग करने पर भी सपोज जिस व्यक्ति की है उसका नाम का स्मरण किया, उससे कनेक्ट हुआ तो एनर्जी है, लेकिन उतनी ज़्यादा तेज एनर्जी नहीं आ पा रही है जितनी फास्ट होना चाहिए। ग्रोथ होगी लेकिन स्लो स्लो होगी।
यानी कि ये पॉसिबल हो सकता है कि नक्शा जो हमने बनाया या आपके पास भेजा है, ऐसे और भी दर्शक जो होंगे जो ऑलमोस्ट सेम इस तरीके से, तो सेम तरीके की प्रॉब्लम्स हो जाएंगी या यहाँ भी राशि कहीं हद तक हेल्प करेगा?
नहीं नहीं, यहाँ कोई राशि हेल्प नहीं, यहाँ पर तो एनर्जी उसके लिए प्लस और माइनस करा सकती है।
हम्म।
यदि भूमि में बहुत बढ़िया एनर्जी होती तो यह दोष होते हुए भी दुष्प्रभाव 50% होते, कम होते, हो सकता बहुत कम भी हो सकते थे यदि 70% एनर्जी ग्रेड होता, एनर्जी 70% होती।
हम्म। जी, जी, जी।
70% से या 80% से ऊपर तो एनर्जी कहीं होती ही नहीं है।
हम्म, हम्म। आपने डाउजिंग अभी यहाँ पर किया अपने सबकॉन्शियस माइंड में लेके, डाउजिंग क्या इतना स्ट्रांगली इफेक्ट करेगा कि आप यहाँ बैठ के उनके मैप के थ्रू आपने डाउजिंग करके ये बताया कि एनर्जी स्ट्रांग नहीं है, कैसे वर्क किया आपने?
देखिए, यदि डाउजर अच्छा होना चाहिए, उसकी कनेक्टिविटी अच्छी होना चाहिए। मोबाइल यदि आपका अच्छा है तो वर्ल्ड के किसी भी जगह पर आपका कनेक्टिविटी स्थापित कर लेगा। यदि आपको सिग्नल सही मिल रहे हैं, यदि आपके सिग्नल सही है ये ब्रेन के, या आप हाईली सेंसिटिव हैं तो आप कहीं भी कनेक्ट हो सकते हैं, लेकिन सेंसिटिव नहीं है तो आप कनेक्ट नहीं हो सकते। Dowsing totally depend on the sensitivity of the person. व्यक्ति कितना संवेदनशील है। जैसे कि आप इमली का नाम लेते ही और आपके मुख में अलग, ठीक इसी का ही एक रूप है डाउजिंग।
मुंह में पानी, बिल्कुल।
डाउजिंग यानी अज्ञात वस्तु को ज्ञात करना, अननोन ऑब्जेक्ट को नॉन करने का एक तरीका। जैसे डाउजिंग से मैं इन दो कॉपर राडों के माध्यम से कई हजारों स्थानों पर एनर्जी तो चेक करना लाखों हो चुके होंगे, लेकिन इनके माध्यम से मैं बीस हजार भूमिगत भूजल भंडारों की खोज, हजारों स्थानों पर खनिज संपदा की खोज, लाखों लोगों का स्वास्थ्य परीक्षण और लाखों स्थानों पर भूमि की एनर्जी को चेक करके जमीन के अंदर के निगेटिव एनर्जी जनरेट करने वाले एलिमेंट, हड्डी मुर्दे निकलवा करके और उस भूमि को मैंने एनर्जाइज किया है और बंद फैक्ट्रियों को चालू किया, बंद व्यापारों को चालू किया और जिन घरों में इस टाइप का निगेटिव एनर्जी जनरेट करने वाला एलिमेंट था उसको निकाल करके और उस घर में सुख शांति प्राप्त करवाई है।
जी बिल्कुल। आप पिरामिड का प्रयोग भी बहुत करते हैं, कैसे और किस चीज़ के लिए?
जी देखिए, पिरामिड करता क्या है? पिरामिड जिस स्थान पर रखा जाता है वहां की जियोपैथिक यानी भूमिगत ऊर्जा को और कॉस्मिक एनर्जी को इकट्ठा करके उस स्थान को चार्ज कर देता है। अभी मेरी ट्रेनिंग हुई थी, उसमें भी मैंने प्रैक्टिकली इस प्रयोग को करवाया और सभी विद्यार्थियों के लिए एक एक बड़ा सा कॉपर का पिरामिड दिया और एक सबसे ऐसा वाला फल बब्बू गोसा जब सबसे सॉफ्ट होता है, बाहर रखने पर बारिश के समय में दो दिन में खराब हो जाता है। लोग ये मानते हैं कि फ्रिज में ही फल सुरक्षित रह सकते। मैंने सभी को दिए, सबको उसके नीचे रखवाए, लेकिन सात दिवस में भी एक भी फल खराब नहीं हुआ। मैं तो सात दिवस नहीं सत्तर दिन तक उस पिरामिड के नीचे फलों को रख लेता हूं, कभी कोई खराब नहीं होते, बल्कि इतने एनर्जेटिक हो जाते हैं, इतने स्वादिष्ट होते जाते हैं, इतने पावरफुल हो जाते हैं कि इस उपचार के माध्यम से हम मंद बुद्धि वालों का भी उपचार करते हैं।
तो ये घर में किस तरीके से इसका प्रयोग किया जाता है?
घर में किस तरह से प्रयोग करने के लिए जब कोई भी निर्माण हो रहा होता है तो उस निर्माण की भूमि पर, जैसे कोई वास्तु का निर्माण हो रहा है, नीचे से जमीन से बनाई जा रही भूमि, तो प्रत्येक कॉलम में हम पिरामिड का उपयोग करते हैं। चारों तरफ बाउंड्री जो होती है पिशाच भूमि की या हमारे बत्तीस देवताओं की, उन स्थानों पर भी हम इंस्टॉल कर देते हैं। देवता आनंदित हो जाते हैं। जब कभी आपको मुकुट लगा दिया जाए, महारानी का रूप धारण करवा दिया जाए, तो आपको आनंद होगा। ठीक इसी तरह से उन्हें भी लगता है कि मेरे सर पर एक ताज है, वो हमारी जियोपैथिक एनर्जी बहुत अच्छी हो रही है। जैसे कि फल जब पिरामिड के नीचे रहता है तो आनंद की अनुभूति फील करता है, इसी तरह से वह देवता भी आनंद की अनुभूति फील करता है। तो इस तरह से हम बत्तीस देवताओं के बत्तीस पिरामिड इंस्टॉल करा देते हैं, कॉलम के अंदर रखवाते हैं। फिर उसके बाद जो रूम का निर्माण होता है उस रूम के ब्रह्म स्थान में नौ और कॉर्नर पर तीन तीन रखवा करके इस तरह से वह भूमि बहुत एनर्जेटिक हो जाती है। मैं पिरामिड का प्रयोग सत्तानवे से आज तक करवा रहा हूं, लेकिन जहां जहां पिरामिड डाले गए जिस भूमि में, उस स्थान की भूमि को एनर्जी चेक किया गया इन कॉपर रॉड के माध्यम से, तो बहुत ज्यादा एनर्जी पाई गई। बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम से भी चेक की गई, मतलब इंस्ट्रूमेंटों से, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक करंट वाला जो मीटर आता है उससे भी चेक की गई, तो वहां की एनर्जी बहुत बढ़िया पाई गई। किसी को नहीं बताया गया था, दो स्थान दिए गए थे कि आपको देख के बताना है कि किस स्थान की एनर्जी ज्यादा है, किस स्थान की कम है। एक किसी मकान में मैंने पिरामिड दो कमरों में डलवाए, दो में नहीं डलवाए, तब एनर्जी चेक कराई गई। जिन दो कमरों में पिरामिड डलाए गए थे, डाले गए थे, वहां की एनर्जी बहुत बढ़िया थी और जिनमें नहीं डाले गए थे उनकी एनर्जी कमजोर थी। इस तरह से यदि भूमिगत ऊर्जा को आप खींच करके ऊपर लाना चाहते हैं तो निश्चित रूप से पिरामिड डाल करके ही आप एनर्जी को जो पड़ी दबी पड़ी हुई है भूमि के अंदर, इतनी एनर्जी, इतनी एनर्जी, असीम इन्फिनिट एनर्जी आप लीजिए ना। लेने के लिए आप कुछ तो, जैसे बाल्टी डालने के बाद ही कुएं से पानी निकाला जा सकता है, बिना उसके नहीं। तो आप डालेंगे बाल्टी तभी पानी निकलेगा, लगाएंगे पिरामिड तभी आएगी एनर्जी।
बिल्कुल, चलिए डाउजिंग के माध्यम से हमने ये जान लिया कि एनर्जी सही है या नहीं, पिरामिड के माध्यम से हमने एनर्जी अच्छी कर ली। लेकिन ऐसा क्यों होता है कि एक ही घर में जब सब कुछ अच्छा चल रहा है तो एक भाई तरक्की पे तरक्की किए जाता है और दूसरे को बहुत नुकसान होता है, यहाँ तक कि उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी लूज हो जाता है? ये कहाँ दिक्कत आती है?
देखिए, वास्तु एक है, वास्तु में कोई परिवर्तन नहीं है, और उसके बाद दोनों भाइयों में जमीन आसमान का फर्क कैसे, ये बहुतायत बहुतायत घरों में देखने में पाया भी गया है कि एक व्यक्ति, देखिए दोनों का कर्म जो है, भाग्य जो है, अलग-अलग है। बिना भाग्य के, बिना कर्म के मैं कुछ भी नहीं कह सकता। एक व्यक्ति के लिए कि महादशा अलग चल रही है, दूसरे की अलग चल रही है। एक वास्तु दोष घर के हर सदस्य को एक ही समय में परेशान नहीं करता है, अलग-अलग समय पर करता है। जैसे कि हर व्यक्ति की दशा महादशा अलग-अलग समय में आती है। ठीक जब जो दोष है उसकी महादशा आने पे ही उसको कष्ट होता है। हो सकता है उस भाई की महादशा अभी नहीं आई होगी, इसलिए उसे कष्ट नहीं हो रहा, लेकिन समय आने पर उसको भी होगा। इसलिए आप इस बात का ध्यान रखना कि आपके लिए आपके शरीर में कोई फोड़ा हो गया है, किसी को कम कष्ट दे रहा, किसी को ज्यादा, लेकिन देगा अवश्य। इसलिए वास्तु दोष, दोष तो दोष है, वो अवश्य आपको दुष्परिणाम देगा, लेकिन समय आने पर।
लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है सर कि वास्तु तो घर की तो ठीक है, लेकिन राशियों में कुछ ऐसा ऊंच नीच हो रहा है जिसकी वजह से
जिस राशि क्या है, राशि क्या है, मुहूर्त क्या है, यानी आपकी कुंडली, कुंडली में यदि उसका ग्रह उच्च का है, जैसे ईशान में कोई दोष है और आपका गुरु उच्च का है, तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
उस भाई के लिए, उस भाई का नीच का है तो उस भाई के लिए बहुत ज्यादा तकलीफ पैदा कर देगा।
हम्म जी बिल्कुल। सर, एक प्रश्न है, मैं ज़रूर लेना चाहूँगी यहाँ पर। कह रहे हैं कि पिछले छः सालों में मैंने घर की दो बार सीढ़ियों को तोड़ा है और नए जगह रिकंस्ट्रक्ट किया है, लेकिन अभी भी कोई ना कोई उस पे नुक्स निकालते हैं कि ये सीढ़ियाँ यहाँ नहीं यहाँ होनी चाहिए। तो क्या करूँ मैं, फिर से सीढ़ियाँ तोड़ूं या कुछ इसका और उपाय है?
सावधान, याद रखना, जितने बार भी आप अपने घर की सीढ़ियां चाहे भले कितनी गलत बनी हो, जितने बार तोड़ोगे व्यापार की टांग टूटती चली जाएगी, क्योंकि व्यापार बुध है और सीढ़ियां बुध हैं। सीढ़ियों को यदि तोड़ोगे तो व्यापार आप, मैंने हजारों लोगों के मुख से सुना है कि जब से उनने अपने व्यापारिक प्रतिष्ठान की सीढ़ियों को तोड़ा या घर की सीढ़ियों को तोड़ा है, उनका व्यापार कम हो गया। कई लोगों ने तो ये कहा व्यापार खत्म हो गया। चाहे वो नॉर्थ में बनी हो, चाहे वो सीढ़ियां नॉर्थ ईस्ट में बनी हो, चाहे वो सीढ़ियां आपकी ईस्ट में बनी हैं, यदि सीढ़ियों को आप बिना किसी तरह की आज्ञा लिए, बिना किसी विधि विधान के तोड़ते हो, तो आप जीवन के संकट में, व्यापार के संकट में, और कोई संकट नहीं, सबसे बड़ा संकट होगा आपका व्यापार का। इसलिए व्यापार की गति को यथावत बनाए रखने के लिए आपको सही जगह सीढ़ियां बनाना चाहिए। सीढ़ियां बुद्ध को रिप्रेजेंट करती हैं, यदि गलत जगह बनी है तो विधि विधान पूर्वक। मैं एक आपको एक किस्सा बताता हूं। मैंने मेरी क्लास को अटेंड किया जयंती ग्रुप में मनीषा जी ने अलवर से, और उनको सीढ़ियां तोड़ना थी, आवश्यक थी, तो उनने पूरा विधि विधान करवाया। कैसा विधि विधान? बाकायदा हमने लाखों जाप बुद्ध, अ, प्लानेट के करवाए, फिर उसके बाद बुद्ध यंत्र को स्थापित करा करके, वास्तु पूजन करा के, आज्ञा लेकर के, श्रीफल रख करके, विधि विधान पूर्वक किससे सीढ़ियां तोड़ी? सीढ़ियां तोड़ने की स्वर्ण धातु से उनको सबसे पहले 5 बार मारा, उसमें ठोकर मारी, फिर सीढ़ियों को तोड़ना प्रारंभ किया और फिर सीढ़ियां निर्मित की। व्यापार उल्टा और तेजी से गति पकड़ा। लेकिन यहां पर हम विधि विधान नहीं करते तो निश्चित रूप से व्यापार खतरे में आ सकता था। तो विधिवत तरीके से हमारे लिए सीढ़ियों को तोड़ना चाहिए। सीढ़ियां कहीं की कभी भी कोई भी वास्तु में दुनिया का बोले अचानक मत तोड़ देना, कितनी भी गलत बनी हो।
बिल्कुल बिल्कुल। कुछ चीज़ जैसे इंसान का जन्म होता है तो नियम के साथ हम पूजा पाठ करते हैं, इसलिए अगर सीढ़ियाँ बनी है तो पहले डिसाइड कर लीजिए कौन से डायरेक्शन में बनाना, ताकि आगे चल के तोड़ने की ज़रूरत ना पड़े।
जी
इसी के साथ कि आपके घर में हमेशा सुख शांति बनी रहे और आप हमेशा वास्तु का ध्यान ज़रूर रखें। आज के लिए बस इतना ही सर, बहुत बहुत धन्यवाद। जय जिनेंद्र।
जय जिनेन्द्र।